प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज हिंदी में हम पाठ एक पढ़ेंगे। सूरज जी तुम इतनी जल्दी। यह कविता कृष्ण सलभ जी ने लिखी है। इस कविता में बालिका सूरज जी से प्रश्न कर रही है कि सूरज जी तुम इतनी जल्दी, कि सूरज जी आप इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो। कविता में बालिका सूरज जी से और भी कई प्रश्न कर रही है। हम आगे इस कविता में पढ़ेंगे कि वो क्या-क्या प्रश्न कर रही है। वार्म अप एक्सरसाइज दी है। आप सुबह स्वयं जागते हो या आपकी मम्मी जगाती है? बच्चे स्वयं नहीं जागते हैं, अधिकांशतः बच्चों को उनकी मम्मी ही उनको जगाती है। देखो बच्चों, इस चित्र में भी इस बच्चे को इसकी मम्मी उठा रही है। क्या सूरज उगने में आलस्य करता है? नहीं, सूरज उगने में कभी भी आलस्य नहीं करता है। आप सुबह कितने बजे जागते हैं? हम सुबह छः बजे जागते हैं। विद्यालय के लिए आप खुशी-खुशी तैयार होते हो या आलस्य के साथ? कुछ बच्चे विद्यालय जाने के लिए खुशी-खुशी तैयार होते हैं और कुछ बच्चे आलस्य के साथ। देखो बच्चों, यह लड़की स्कूल जाने के लिए तैयार हो गई है, इसके चेहरे पे स्माइल भी है, यह खुशी-खुशी स्कूल जाने के लिए तैयार हो गई है। और ये लड़का आंखें बंद कर रखी और ब्रश कर रहा है, मतलब यह आलस्य के साथ ब्रश कर रहा है। पोटली पाठ की अधिकांश बच्चों को सुबह जल्दी जागने में आलस्य आता है, पर विद्यालय के जाने के लिए उन्हें जल्दी उठकर समय से तैयार होना ही पड़ता है। इस कविता में सूरज के माध्यम से आलस्य के त्याग और समयबद्धता की सीख दी गई है। अधिकांश बच्चों को सुबह उठने में आलस्य आता है, पर विद्यालय जाने के लिए उन्हें सुबह जल्दी उठकर स्कूल के लिए तैयार होना ही पड़ता है। सूरज के माध्यम से आलस्य के त्याग और समयबद्धता की सीख दी गई है। जिस प्रकार से सूरज नियमित समय से उदय होता है और नियमित समय से अस्त होता है, उसी प्रकार हमें भी अपने सारे काम नियमित समय से करने चाहिए। आलस्य को त्याग कर सारे काम नियमित समय से करने चाहिए।
सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? लगता तुमको नींद न आती और न कोई काम तुम्हें। जरा नहीं भाता क्या मेरा बिस्तर पर आराम तुम्हें। खुद तो जल्दी उठते ही हो, मुझे उठाते हो। सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? इस कविता में बालिका सूरज जी से प्रश्न कर रही है कि आप इतनी जल्दी, सूरज जी आप इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? क्या आपको नींद नहीं आती है? लगता है तुमको नींद न आती, मतलब आपको नींद नहीं आती है और न कोई काम तुम्हें, और आपको कोई काम भी नहीं है क्या? जरा नहीं भाता, भाता मतलब अच्छा लगता, जरा नहीं भाता क्या मेरा बिस्तर पर आराम तुम्हें, मेरा बिस्तर पर सोना आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है क्या? खुद तो जल्दी उठते ही हो, मुझे उठाते हो, आप तो जल्दी उठ ही जाते हो, साथ में हमें भी उठाते हो। सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? सूरज जी आप इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? कब सोते हो, कब उठ जाते, कहाँ नहाते धोते हो? तुम तैयार बताओ हमको कैसे झटपट होते हो? लाते नहीं टिफिन, क्या खाना खाकर आते हो? बालिका सूरज जी से फिर प्रश्न कर रही है, सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? कब सोते हो, कब उठ जाते हो? कब तो आप सोते हो और कब उठ जाते हो? कहाँ नहाते धोते हो और आप नहाते धोते भी कहाँ पर हो? तुम तैयार बताओ हमको कैसे झटपट होते हो? झटपट मतलब जल्दी, कि आप इतनी जल्दी तैयार कैसे हो जाते हो? लाते नहीं टिफिन, क्या खाना खाकर आते हो? आप टिफिन भी लेकर नहीं आते हो तो क्या खाना खाकर आते हो? इस प्रकार से बालिका सूरज जी से कई प्रश्न कर रही है। यदि सूरज छुट्टी मनाने लगे तो, यदि सूरज छुट्टी मनाने लगे तो चारों ही तरफ अंधेरा ही अंधेरा होगा और कोई काम भी नहीं करेगा। सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? रविवार विद्यालय बंद रहता, मंगल को बाजार भी, कभी कभी छुट्टी कर लेता, पापा का अखबार भी। ये क्या बात, तुम ही बस छुट्टी नहीं मनाते हो? सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? बालिका सूरज जी से फिर प्रश्न कर रही है कि सूरज जी आप इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो? रविवार मतलब इतवार, और रविवार को इंग्लिश में कहते हैं संडे।
रविवार विद्यालय बंद रहता, विद्यालय भी रविवार के दिन बंद रहता है। मंगल को बाजार भी, और मंगलवार के दिन बाजार भी बंद रहता है। कभी कभी छुट्टी कर लेता पापा का अखबार भी, और कभी कभी तो पापा के अखबार भी छुट्टी कर लेता है, मतलब पापा का अखबार भी नहीं आता है। ये क्या बात, तुम ही बस छुट्टी नहीं मनाते हो। ये क्या बात हुई कि आप ही छुट्टी नहीं मनाते हो। सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते, कि सूरज जी आप इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो। जैसे सभी कार्यालय में एक दिन तो सप्ताह में एक दिन की तो छुट्टी रहती है, पर सूरज जी आप ही एक ऐसे हो जिनकी कभी छुट्टी नहीं, कभी भी आप छुट्टी नहीं मनाते हो। सूरज जी तुम इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो, सूरज जी आप इतनी जल्दी क्यों आ जाते हो और कभी भी आप छुट्टी भी नहीं मनाते हो। बात सीख की इस कविता से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें जिस प्रकार सूरज नियमित समय से आता है और नियमित समय पर नियमित समय से सूर्योदय होता है और नियमित समय पर सूर्यास्त होता है, उसी प्रकार हमें आलस्य का त्याग कर सारे ही काम नियमित समय से करना चाहिए। समयबद्धता सूरज के माध्यम से समयबद्धता की सीख मिलती है। प्रकृति से परिचय, सूरज के माध्यम से प्रकृति से परिचय कराया गया गया है। शब्दार्थ, भाता, अच्छा लगता, झटपट, जल्दी, रविवार, इतवार। धन्यवाद।